Microsoft PowerPoint 2010 Introduction आज से कुछ हरसा पहले, जब हम अपनी कोई चीज प्रिजेंट करते थे, मसलन, अगर हम अपनी कुछ आइडियाज को प्रिजेंट करना चाहते थे, तो हम Whiteboard या Overhead Projector वगारा पर प्रिजेंट करते थे. इसमें हमें कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता था. Whiteboard पर प्रिजेंट करने के लिए, हम एक वक्त में अपना तमाम मेटीरियल नहीं लिख सकते थे. Whiteboard पर अपने आइडियाज लिखना काफी दिक्कत तलब काम था. ये काफी मुश्किल होता था, कि हम board पर लिखें भी और साथ साथ प्रिजेंट भी करें. Overhead Projector का एक मसला ये था, कि इसे एक जगा से दूसरी जगा ले जाने में काफी मुश्किल पेश आती थी. Transparencies को इसके मुटाबिक सेट करना पड़ता था, Transparencies को बदलने में भी टाइम लगता था. लेकिन आजकल ऐसा नहीं है, क्यूंकि कम्प्यूटर ने जहां हमारी बहुत सी मुश्किलात को दूर किया है, वहां हमारे लिए ये मुश्किल भी हल कर दी है. अगर हम मार्केट में नजर दोड़ाएं, तो ऐसे बहुत से टूल्स और सौफ्टवेर्स हैं, जिनकी मदद से हम अपनी प्रेजंटेशन को बेहतर तरीके से त्यार कर सकते हैं. लेकिन हम जो सौफ्टवेर को इस्तमाल करेंगे, वो Microsoft PowerPoint है, जो कि किसी भी किसम की प्रेजंटेशन को तियार करने के लिए एक मुफीद सौफ्टवेर है. आईए, अब हम देखते हैं कि इसको किस तरह इस्तमाल किया जाता है. डेस्क्टॉप पर आपको सबसे नीचे एक बार नज़र आ रही है, जिसे हम टास्क बार कहते हैं. टास्क बार पर आपको बाएं जानिब कॉर्णर पर ये एक बटन नज़र आ रहा है, जिस पर स्टार्ट लिखा हुआ है या Windows का आईकॉन बना हुआ है. इस बटन पर क्लिक करते हैं. जैसी ही आप इस पर क्लिक करते हैं, तो आपके सामने एक और मेन्यू ओपन हो जाता है, जिसमें आपको Microsoft PowerPoint के नाम से एक आईकॉन नज़र आ रहा है. अब हम Microsoft PowerPoint पर क्लिक करते हैं. जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, तो ये देखिए, आपके सामने प्रिजन्टेशन अप्लिकेशन यानि PowerPoint 2010 ओपन हो जाती है. Microsoft PowerPoint 2010 एक ऐसा प्रिजन्टेशन सौफ्ट्वेर है, जिसके जरीए हम डाइनिमिक स्लाइड प्रिजन्टेशन बना सकते हैं. डाइनिमिक स्लाइड प्रिजन्टेशन जिसमें हम एनिमेशन, टेक्स्ट, आवाज, तस्वीर और वीडियोज को शामिल कर सकते हैं. Objectives इस लेसन में हम सीखेंगे Microsoft PowerPoint 2010 की इन्वाइर्मेंट कैसी है? Backstage View क्या होता है? Ribbon और Quick Access Toolbar क्या होते हैं? एक नई प्रिजन्टेशन किस तरह से बनानी है? अगर आप PowerPoint से थोड़े बहुत भी वाकिफ हैं, तो आप देखेंगे कि PowerPoint 2010 के इंटरफेस में Backstage View का फर्ख है, जिसे हम इस लेसन में कवर करेंगे. Navigating PowerPoint to create a slide presentation PowerPoint में प्रेजन्टेशन बिनाने के लिए आप slides का इस्तमाल करते हैं. एक अच्छे प्रेजन्टेशन के लिए PowerPoint आपको प्रेजन्टेशन में अलफाज, वीडियो, बुलिट लिस्ट, तसावीर और चार शामल करने की सहूलत फिरहम करते हैं. इन अज़जा के बुदॉलत आप एक अच्छे और दिलकश प्रेजन्टेशन बिना सकते हैं. एक प्रेजन्टेशन में आप एक से ज़ादा slide शामल कर सकते हैं और प्रेजन्टेशन को किसी भी वद, slide show play option के जेरिया आप प्ले कर सकते हैं. Microsoft के दूसरे softwares की तरहा आपको सबसे उपर title bar नजर आ रही है. इस title bar के साथ आपको चंद icons नजर आएंगे. ये quick access tool bar कहलाती है. इसमें आपको छोटा सा arrow नजर आ रहा है. इस arrow को क्लिक करने से एक menu open हो जाएगी. इस menu में new, open, save, email, quick print वगएरा की option आपको नजर आएंगी. ये एक तरहा से shortcut menu है, जिसका मकसद PowerPoint की common tasks को perform करना होता है. आप देखेंगे के PowerPoint की पुरानी versions और 2010 वाले version में एक main फर्क ये है के open और print जैसी commands ribbon में मौजूद होती हैं. ये interface backstage view कहलाता है. The ribbon Ribbon में मुख्तलिफ tabs होते हैं. हर tab में commands का एक group है. कुछ tabs, जैसे drawing tools या table tools जैसी options हमें insert के tab में मिलती हैं, जब हम tables या images पर काम कर रहे होते हैं. इसके इलावा आप अपने customized tabs भी बना सकते हैं, जिन में आप अपनी favorite commands को group करके add कर सकते हैं. To customize the ribbon आईए, आपको ribbon को customized करने का तरीका बताते हैं, जिसमें आप अपनी मर्जी की commands को group कर सकते हैं. इसके इलावा, आप पहले से मौजूद default ribbon को भी अपनी मर्जी के मुताबिक customized कर सकते हैं. रिबन पर right click करें. Customize the ribbon पर click करें. आपके सामने ये dialogue box खुल जाएगा. New tab पर click करें. एक नया tab बन जाएगा, जिसके अंदर नया group भी होगा. इस बात को यकीनी बनाएं कि new group की option selected है. माउस pointer के बाएं जानिब को ये एक command select करें और फिर add की option पर click करें. इसके अलावा, आप commands को बराहे रास्त ड्रैग करके भी इस group में add कर सकते हैं. जब आप ribbon में commands को add कर लें, तो okay का button click करें. याद रखें, अगर आपको अपनी मर्जी की command ना मिल रही हो तो choose commands वाली drop down list को click करके all commands वाली option को मुंतखिब करें. To minimize and maximize the ribbon Microsoft PowerPoint 2010 में ribbon को इस तरह डिजाइन किया गया है. ताके ये user की task के लिए responsive या dynamic हो, यानि ये screen की resolution के हिसाब से minimize या maximize किया जा सके. Ribbon के उपर इंतहाई दाएं जानिब, इस arrow को click करें. Ribbon minimize हो जाएगा. अब ribbon को maximize करने के लिए इसी arrow को दुबारा click करें. जब ribbon minimize हो तो आप tab के उपर click करके ribbon को show करवा सकते हैं. और जब आप इसको इस्तैमाल नहीं कर रहे होंगे तो ये खुद बखुद गायब हो जाएगा. The Quick Access Toolbar. Ribbon के बिलकुल ऊपर Quick Access Toolbar होती है. इस Quick Access Toolbar में common commands होती हैं, जिनको आप किसी भी tab में रहते हुए आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं. इस toolbar में पहले से Undo, Save और Repeat की commands मौजूद होती हैं. लेकिन आप इसमें अपनी आसानी के लिए अपनी मर्जी की commands को add कर सकते हैं. To add commands to the Quick Access Toolbar. Quick Access Toolbar के दाएं जानिब, Drop Down arrow को क्लिक करें. अब इस Drop Down list में से इन commands को सेलेक्ट करें, जिन्हें आपने Quick Access Toolbar में शामिल करना है. मजीद options के लिए More Commands की option को सेलेक्ट करें. Backstage View Microsoft PowerPoint में Backstage View आपको File, Opening, Saving, Printing और Sharing की मुख्तलिफ options देता है. ये Backstage View, Microsoft PowerPoint 2007 के Microsoft Office बटन और PowerPoint के पुराने versions की File menu की तरह है. ताहम ये सिर्फ एक menu के बजाए, Full Page View है, जो हमें काम के दौरान आसानी मुहिया करता है. To get to Backstage View File Tab पर क्लिक करें. आप इन बाएं जाने बाली कोई भी option चुन सकते हैं. अपने डॉक्यूमेंट में वापिस आने के लिए, दुबारा Ribbon पर मौजूद किसी भी टैब पर क्लिक करें. Creating and Opening Presentation To create a new blank presentation नई blank presentation बनाने के लिए File Tab को क्लिक करें. New को Select करें. पहले से दस्तियाब Templates और Themes में से Blank Presentation को Select करें. यह option पहले से Highlighted होगी. Create पर क्लिक करें. अब आपके सामने PowerPoint विंडो में Blank Presentation ओपन हो जाएगी. To open an existing presentation आईए अब देखते हैं कि पहले से बनी हुई presentation को किस तरह ओपन करते हैं. File टैब पर क्लिक करें. यह आपको Backstage View में ले जाएगा. अगर आपने हालिया बनाई हुई presentation को open करना हो तो इसे Recent वाले File टैब से open करें. Open को Select करें. एक Dialog Box ओपन हो जाएगा. अब जो presentation आपने open करनी है इसे Select करें और Open पर क्लिक करें. Compatibility Mode बाज उकात आपको ऐसी presentations में काम करना पड़ सकता है जो PowerPoint की पुरानी versions में बनी हो. मसलने PowerPoint 2003 या PowerPoint 2000 वगेरा. इस किसम की presentations सिर्फ compatibility mode के जिरिये open हो सकती है. Compatibility mode उन तमाम नए और advanced features को disable कर देता है और basic features को enable कर देता है जो उस presentation को बनाने के लिए इस्तमाल किया जाते हैं. मिसाल के तौर पर अगर आपने कोई presentation खोली है जो PowerPoint 2003 में बनी है तो आप सिर्फ वो ही tabs और commands इस्तमाल कर पाएंगे जो PowerPoint 2003 में हैं. ये देखें, हमने एक presentation को compatibility mode में खोला हुआ है. आप देख सकते हैं कि कई नई transitions इस वक्त disable हैं और सिर्फ 2003 वाली transitions दस्तियाब हैं. इस compatibility mode से निकलने के लिए जरूरी है कि आप presentation को मौजूदा versions में save करें. क्यूंकि अगर आप ऐसी environment में काम कर रहे हैं, जहां बाकी लोग पुराने versions में काम करते हैं, तो ये सबसे बहतर है कि आप presentation को compatibility mode में रहने दें. ताके इस presentation की extension file तब्दील ना हो और presentation तमाम लोग आसानी से access कर सकें. To convert a presentation File tab पर क्लिक करें और Backstage View को access करें. Save as command को ढूँड़ें और select करें. आपके सामने Save as का dialogue box जाहर होगा. Location को select करें, जहां आपने अपनी file सेव करनी है. File का नाम दें और Save को क्लिक कर दें. Save as type में से PowerPoint 97 to 2003 को क्लिक करें. आपकी presentation नई file type के साथ सेव हो जाएगी. Slide Basics इस लेसन में आप जान जाएंगे के किस तरह आपने नई slides को add करना है? Presentation Layout को कैसे तबदील करना है? किसी presentation में पहले से मौजूद slides को किस तरह arrange करना है? Slide View को कैसे तबदील करना है? और Slides में Notes किस तरह add करने है? PowerPoint Slides में टेक्स लिखने के लिए Placeholders होते हैं. Placeholders वो Input Area है जो हमें Slide पर Dotted Border की सूरत में नजर आता है. इन Placeholders में हम मुख्तलिफ आइटम्स, मसलन पिक्चर्स, टेक्स्ट और चार्ट्स वगईरा इंसर्ट कर सकते हैं. About Slide Layouts PowerPoint Slides में Placeholder मुख्तलिफ ले आइटम्स में अरेंज होते हैं, जिनका इंतखाब आप पहले से बनी हुई Slides पर या नई Slides बनाते वक्त कर सकते हैं. Slide Layout की बदौलत आप अपने Content को मुख्तलिफ तरीकों से अरेंज कर सकते हैं. इस दी गई मिसाल में जो Layout इस्तेमाल किया गया है, वो Title and Content Layout कहलाता है और इसमें Title and Content किस्म के Placeholders का इस्तेमाल किया गया है. हर Layout का नाम उसकी किस्म के मताबिक होता है. इसी लिए आप एक Placeholder की तस्वीर देख कर जान जाएंगे कि कौन सा Placeholder किस Layout में अरेंज होगा. Customizing Slide Layout किसी existing या पहले से बनी हुई Slide का Layout तबदील करने के लिए. सबसे पहले आप उस Slide को Select करें जिसका Layout आप तबदील करना चाहते हैं. अब Home टैब में Layout Command को क्लिक करें. आपके सामने Slides के मुख्तिलिफ Layouts आ गए हैं. अब इस Menu में से अपनी Mercy का Layout पसंद करें. और ये देखें, स्लाइड आपके मुन्तखिब करदा Layout के मुताबिक तबदील हो गई है. घेर जरूरी और Extra Placeholders को Delete करके आप बड़ी आसानी से अपने Layout को Customized कर सकते हैं. माउस को उस Placeholder के Border पर बनी Dotted Line पर ले जाएं. ये देखें, माउस पॉइंटर की शकल कुछ इस तरह Cross Arrows हो जाएगी. Border पर क्लिक करके इसको Select करें. अपने Keyboard से Backspace या Delete को Press करें. Placeholder स्लाइड पर से Remove हो जाएगा. स्लाइड में Text Box को Add करना. टेक्स्ट बॉक्स को स्लाइड में Insert करके आप Slides में Text लिख सकते हैं. इसका तरीका कुछ यूँ है. Insert Tab में Text Box की Command को Select करें. आपके करसर की शकल कुछ यूँ तब्दील हो जाएगी. Text Box को Mouse की मदद से क्लिक करें. और Mouse Pointer को स्लाइड में किसी भी जगा पर क्लिक करें, तो आपको Text लिखने के लिए Box मिल जाएगा. To Use a Blank Slide अपने Content पर मजीद Control या इसको Customized करने के लिए आप Blank Slide को तरजीह दें, यानि ऐसी स्लाइड जिस पर कोई Place Holder ना लगा हो. Layout के मेन्यू में से Blank Slide की Options सिलेक्ट करें. Working with Slides नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए Home Tab पर New Slide की Command पर क्लिक करें, तो एक Slide Layout Options का मेन्यू ओपन हो जाएगा. जो Slide Layout आप चाहते हैं, उसको सिलेक्ट करें. एक नई स्लाइड का आपकी Presentation में इजाफा हो जाएगा. एक Slide को Instantly Add करने के लिए, आप सिर्फ New Slide की Command पर क्लिक करें. ऐसा करने से उसी Layout की Slide आएगी, जिस Layout पर आप Already काम कर रहे होंगे. इसलिए आप सिर्फ New Slide कमांड के Top Half पर क्लिक करें. To Copy and Paste a Slide Slide Copy और Paste करने के लिए, Slides Pan पर वो Slide सिलेक्ट करें, जिसे आपने कॉपी करना हो. Home Tab पर Copy कमांड पर क्लिक करें. यही काम आप Selected Slide पर Right Click से भी कर सकते हैं. इस Slide Band पर क्लिक करें. स्लाइट के बिलकुल नीचे या दो स्लाइट के दर्मियान जहां आपने कॉपी की हुई स्लाइट को पेस्ट करना है, आप देखेंगे के दो स्लाइट के दर्मियान उफकी या Horizontal Insertion Line जाहिर हो जाएगी. अब Home Tap पर Paste Command पर क्लिक करें. यही काम आप उस Horizontal Insertion Line पर Right Click से भी कर सकते हैं. एक से ज्यादा स्लाइट को सिलेक्ट करने के लिए Keyboard से Control को प्रेस करें और स्लाइट को सिलेक्ट करें. To Duplicate a Slide Copy और Paste की बजाए, आप इसके मुतबादल तरीका से भी स्लाइट को डुप्लिकेट कर सकते हैं. Duplicating Slides के जरिए, आप अपनी स्लाइट को कॉपी कर सकते हैं. सिर्फ एक स्टेप में. लेकिन इस तरीके में आप स्लाइट की लोकेशन नहीं सिलेक्ट कर सकते कि किस स्लाइट के बाद ये स्लाइट पेस्ट होगी. अलबत्ता, कॉपी होने के बाद ड्रैग करके मतलूबा जगह पर लाया जा सकता है. जिस slide को duplicate करना हो, उसे select करें New slide पर click करें इस menu में नीचे, duplicate selected slides पर click करें Select की गई slide की एक duplicated slide आ जाएगी To delete a slide जिस slide को delete करना हो, उसे select करें Delete या keyboard से backspace को press करें To move a slide जिस slide को आपने move करना हो, उसको select करें उस slide को mouse से hold करते हुए drag करें और वहाँ ले जाएं जहाँ आपने वो slide move करनी है यहाँ भी उसी तरह एक horizontal insertion point नजर आएगा Mouse को release करें, तो slide उस जगा move हो जाएगी Managing slides and presentations About slide views यह बहुत जरूरी है कि आपको मुख्तलिफ slide views और उनका इस्तेमाल आना चाहिए PowerPoint की window में नीचे दाय जानिब आपको slide view commands नजर आएंगी Normal view यह वो view है जिसमें आप normal slides को edit कर रहे होते हैं आप slides को slide tab में move भी कर सकते हैं Slide sorter view इस view में miniature slides या slide tab में छोटी slides को arrange किया जाता है इस view में आप slides को reorder और उनको अपनी मर्जी से एक ही वक्त में arrange कर सकते हैं यह एक अच्छा view है क्योंकि इस view में आप पर ये वाज़े हो जाता है कि presentation में तमाम slides अपनी जगा हैं और कोई slide delete या miss नहीं हो रही या कोई ऐसी slide तो नहीं आ रही जो हमने delete कर दी हो Reading view इस view में हमें computer की ज़्यादा से ज़्यादा screen इस्तेमाल करते हुए presentation में मौझूद slides का बेतर preview मिलता है Indentation और line spacing दो बहुत एहम features हैं जिनें इस्तमाल करके आप slide पर presentation text की appearance को तबदील कर सकते हैं Multiple level list को बनाने के इलावा Indentation के जरीए हम paragraph को visually set कर सकते हैं इस lesson में आप सीखेंगे के text की किस तरह indenting और line spacing set करते हैं जब आप किसी paragraph की indenting करते हैं तो उसकी पहली line की indenting paragraph की बागी lineों से मुख्तलिफ करते हैं और जब आप text के साथ bullets और numbers देते हैं तो इस वक्त indenting level मुख्तलिफ होगा इसको हम multi-level list कहते हैं इसी तरह line spacing से भी आप text की appearance को बदल सकते हैं इंडेंटिंग का एक आसान तरीका keyboard से तैब की का इस्तेमाल है यानि आप तैब की से भी इंडेंटिंग कर सकते हैं एक normal paragraph में सिर्फ paragraph की पहली line को ही इंडेंट किया जाता है लेकिन numbered list या bulleted list की इंडेंटिंग इस तरह की जाती है इंसर्शन पॉइंट को paragraph की पहली line के शुरू में रखें टैब की को प्रेस करें आप देखेंगे के paragraph इंडेंट हो गया तो यूज दा इंडेंट कमांड्स अगर आप चाहते हैं के paragraph की तमाम लाइने automatically इंडेंट हो जाएं तो आप होम टैब में मौजूद इंडेंट कीज के जरीए ये काम कर सकते हैं lists के लिए इंडेंट कमांड इसी तरह काम करेगी जिस तरह टैब की से इंडेंटिंग करते हैं सबसे पहले टैक्स्ट को सिलेक्ट करें होम टैब पर जाकर increase इंडेंट कमांड पर क्लिक करें या decrease इंडेंट कमांड पर क्लिक करें आपका selected text नई इंडेंट सेटिंग के मुताबिक सेट हो जाएगा जब आप किसी ऐसे bulleted text के अंदर टैक्स्ट को सिलेक्ट करके मजीद इंडेंट करते हैं तो इसको multi-level list कहते हैं इस तरह की multi-level list किसी project की outline या तन्जीमी धांचे को show करने के लिए ज्यादा मददगार होती है इस मकसद के लिए बेहतर होता है कि आप मुख्तलिफ style की bullets इस्तेमाल करें fine tuning indents बाज वकात presentation में बहुत अच्छे दरजे और multi-level किस्म की indenting की जरूरत होती है इस मकसद के लिए powerpoint में indent markers का इस्तेमाल आपकी presentation की indenting को ज्यादा मुख्तर बना सकता है ये markers indent आपको ruler पर मौजूद tabs tops पर मिलेंगे by default ruler hidden होता है इसलिए पहले आपको ruler show करवाना होगा ruler show करने के लिए view tab को select करें ruler के check box को click करें इस check box से ruler show या hide होता है customizing bullet spacing जब lists पर काम कर रहे हो तो powerpoint आपको bullet और text में space को adjust करने की option देता है ये adjustment आप first line indent marker या hanging indent marker के जरीए कर सकते हैं to change bullet spacing lines को select करें ruler के उपर first line indent marker को drag करते हुए right to left ले कर जाएं इस तरह आप hanging indent marker को text movement के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं bullets को move किये बगएर line spacing powerpoint में आप paragraph की lineों के माबेन फासला भी adjust कर सकते हैं यानि आप अपनी slides में ज्यादा lines add करने के लिए line spacing को reduce या कम करके मजीद text का इजाफा कर सकते हैं इसी तरह आप readability को बढ़ाने के लिए line spacing को ज्यादा भी कर सकते हैं to format line spacing जिस text को format करना हो उसको select करें home tab पर मौजूद paragraph group में line spacing command को click करें drop down menu में अपनी पसंद या जरूरत के मताबिक line spacing को select करें अगर आप मजीद बारीकी या precision से line spacing को adjust करना चाहते हैं तो drop down menu में line spacing options को select करें आपके सामने एक dialogue box खुल जाएगा इस dialogue box की मदद से आप paragraph spacing की fine tuning कर सकते हैं ये वो spacing है जो हर paragraph के शुरू और आखिर की line spacing होती है Home tab के paragraph group में आपको मुख्तलिफ options नज़र आएंगी जिन में bullets and numbering, text direction, text alignment, columns और convert to smart graphics वगेरा है Presentation Notes for Presenter अब हम आपको बताते हैं कि slide में presenter के लिए notes किस तरह add किये जाते हैं इसके लिए आपको slide pan के नीचे एक और pan नज़र आ रहा है जहां पर click to add notes लिखा हुआ है जैसी ही हम इस पर click करते हैं तो वो जगह blank हो जाती है इस जगह हम वो notes लिख सकते हैं जो के presenter, presentation देते हुए इस्तेमाल कर सकता है Number the slides अब हम आपको बताते हैं कि slide को number किस तरह लगाते हैं इसके लिए हम insert के tab पर click करते हैं इंसर्ट के tab में हमें slide number की command नज़र आ रही है जैसे ही हम इस पर click करते हैं, हमारे सामने एक box open हो जाता है जिसमें हमें दो tabs, slide और notes and handouts के नाम से नज़र आ रहे हैं इसमें से हम slide के tab पर click करते हैं, जिसमें हमें मुखतलिफ options नज़र आ रही हैं मसलन, date and time, footer, slide number वगएरा और इनके शुरू में एक box भी है इसमें हमें slide number वाले box को click करना है जैसे ही हम slide number पर click करते हैं, तो इस box में एक tick mark आ जाता है इसके बाद हम apply के button पर click करते हैं ये देखिए, जैसे ही हमने apply के button पर click किया है, हमारी slide पर number लग गया है इस तरह हम मुख्लिफ slides को numbers लगा सकते हैं Bullets and Numbering Home tab में, Paragraph Group में, इस option के जरिए आप text को left, right और alignment justify कर सकते हैं By default ये alignment center पर set होती है ये देखें, हम place holder में मौजूत text की alignment देखें, तो वो हमें center align नजर आता है अब जब हम left align करें, तो text left की तरफ move कर जाता है Right align से text दाएं जानिब move कर जाएगा और justify से place holder में लिखा गया text उस place holder की मुकरर करदा space के अंदर adjust हो जाता है Justify की option उस वक्त काम आती है, जब slide में text ज्यादा हो Columns की option के जरिए, हम slide में columns के अंदर text लिख सकते हैं Convert to Smart Graphics की option के जरिए, हम text को graphical form में तबदील करके अपनी slides को मजीद जाजबे नजर बना सकते हैं ये देखें, एक साधा तरीके से लिखा गया text कितनी खुबसूरत और मुख्तलिफ shapes में तबदील हो रहा है Applying a Theme Theme एक by default color combination के साथ मुख्तलिफ fonts, effects और settings का मजबूवा है PowerPoint में भी कई themes आपको मिलेंगे, जिनको इस्तमाल करके आप अपनी presentation की outlook को तबदील कर सकते हैं इस lesson में हम themes और उनको apply करने के बारे में सीखेंगे असल में जब आप PowerPoint को खोलते हैं, तो भी आप पहले से तैशुदा theme पर ही काम कर रहे होते हैं ये देखें, ये PowerPoint का पहले से मुकरर करदा theme है, जिसमें background सुफैद, font किलिबरी और काले रंग का text set है themes को किसी भी वक्त अपनी जरूरत के मुताबिक तबदील या apply किया जा सकता है Theme elements, theme के अनासिर या हिस्से PowerPoint का हर theme बशमूल, default theme के मुख्तिलिफ अनासिर पर मुश्तमिल होता है वो ये हैं Theme का रंग, theme, fonts, shape, styles Why use theme elements? हम theme के अनासिर क्यों इस्तैमाल करते हैं? जब आप theme elements को इस्तैमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी presentation कितनी खुबसूरत और जाजबे नजर बन जाएगी इस तरह आप अपनी presentation पर कम वक्त में ज्यादा अच्छे अंदाज में काम कर सकते हैं जब आप theme तबदील करें तो तमाम elements खुद बखुद अपडेट हो जाएंगे और उसी theme के मताबिक set हो जाएंगे यूँ आप चंद clicks की मदद से अपनी presentation की look change कर लेते हैं याद रखें, presentation के रंग और text के fonts तभी तबदील या अपडेट होंगे जब आप theme के default color को इस्तेमाल करेंगे अगर आप standard color या font इस्तेमाल करें तो आपका color या text तबदील नहीं होगा ये उस वक्त फाइदा मंद होगा जब आप logo या कोई title बना रहे हों जिनको अमूमन तबदील नहीं किया जाता theme के तबदील होने का असर slide layout पर भी पड़ता है अगर आप presentation स्टार्ट करने से पहले कोई theme मुंतखिब करते हैं तो आप बड़ी आसानी से इस मुंतखिब करदा theme में रहते हुए काम कर सकते हैं अगर आप presentation बनाने के बाद theme तबदील करते हैं तो चूँके आप पर text, placeholders और तसावीर की formatting बदल जाएगी इसलिए हो सकता है आपको थोड़ी बहुत अपनी मर्जी से modification या तर्मीम करनी पड़े अप्लाइंग themes डिजाइन टेब में जाएं Theme group को तलाश करें हर image एक theme की नुमाइंदगी करता है यहां मौजूद drop-down arrow को क्लिक करें आपको मजीद theme option नजर आएंगी अपने mouse pointer को किसी भी theme के ऊपर लेकर जाएं तो आपको उस theme का live preview अपनी presentation में नजर आएगा यहां आपको इस theme का नाम भी नजर आ रहा है अब इस theme पर क्लिक करें आपका मुन्तखिब करदा theme आपकी presentation पर apply हो गया है इंसर्टिंग images presentation में तसावीर आड़ करने से आपकी presentation और attractive हो सकती है तसावीर, clip art और screen shots अपनी presentation में आड़ करने से आपकी presentation देखने वालों के साथ बेहतर तरीके से communicate कर सकती है इस lesson में आप सीखेंगे कि presentation slides में तसावीर, screenshot, clip art और video किस तरह लगा सकते हैं अपने पसंदीदा image का इंतिखाब करें और insert पर click करें मुंतखिब करदा picture आपकी slide पर insert हो जाएगी इसी तरह आप किसी file में से भी कोई तस्वीर मुंतखिब करके अपनी presentation के place holder में लगा सकते हैं To locate clip art, insert tab को select करें Images के group में clip art को click करें Clip art की options आपके document के दाए जानिब जाहिर हो जाएगी Keyword या अपना मतलूबा loves सर्च के text box में type करें यानि उस मुतालिका field से मुताबिक image को सर्च करें जो आप insert करना चाहते हैं अब drop down arrow को click करें जहां आपके सर्च करदा results शो हो रहे हैं अब इन results में से आपको जो media नहीं चाहिए उसको deselect करतें अगर आप office.com के clip art को भी अपनी search का हिस्सा बनाना चाहते हैं तो include office.com के mark को check करें वरना या आपको सिर्फ आपके computer में से search करके देगा Go पर click करें To insert clip art Clip art के pen पर अपने search किये गए clip arts को review करें अपने मतलूबा image को select करें मुंतखिब करदा clip art आपकी slide में insert हो जाएगा इसी तरह आप किसी file में से भी clip art को insert कर सकते हैं Use a slide master अब हम आपको बताते हैं कि एक slide master को किस तरह बनाते हैं इसके लिए हम view के tab पर click करते हैं View के tab में आपको slide master के नाम से एक option नजर आ रही है जैसे ही हम इस पर click करते हैं हमारे सामने master slide आ जाती है Master slide में हम अपनी तमाम slides की settings कर सकते हैं यानि हर slide के title किस तरह का हो इसमें bullets या numbering का style किस तरह का हो या हर slide का background किस तरह का हो हम जो भी title, background, bullets and numbering का style और slide के दूसरे contents slide master में रखेंगे वही हमारी बाकी तमाम slides पर apply हो जाएंगे मसलन हम इसमें title को bold करते हैं और इसका color blue कर देते हैं और इसके बाद ribbon में मौजूद close master view के button पर click करते हैं इस button पर click करने से slide master का view खत्म हो जाता है गौर करें कि आपके सामने जो slide है इसका title इसी color यानि blue में है जो के हमने slide master में किया था अब हम एक और slide insert करते हैं ये देखिए इसके title का color भी blue ही है ये इस वज़ा से है क्यूंकि हमने slide master के title का color blue किया हुआ है जो के तमाम slides पर apply हो गया है यानि slide master के जरीए हमें ये काम हर बार नहीं करना पड़ता बलके एक ही बार हम इसको set कर सकते हैं इस तरह से हम slide master के जरीए बाकी तमाम slides के contents को set कर सकते हैं जरीए है